दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। अहमदाबाद की एक स्पेशल कोर्ट से एक फैसला आया। फैसला पिछले साल के सितंबर महीने से रिजर्व था, जैसा कि पीटीआई की खबर बताती है, रिजर्व रखा था और अभी वो चुनाव के दरमियान फैसला आ गया। फैसला आ गया तो गुजरात का जो मामला है, एक सीरियल बम ब्लास्ट का मामला, जिस केस में सुनवाई चली बहुत समय पहले, 2008 का मामला, तो उस फैसले के बाद अब उत्तर प्रदेश की पूरी जो चुनावी जंग है उसके जितने मुद्दे हैं उन मुद्दों को पलटने की कोशिश हो रही है। अब भारतीय जनता पार्टी गुजरात में आतंकवाद का वो जो मसला था जिस पर माननीय अदालत ने एक फैसला दिया है, उसको अब उत्तर प्रदेश के विपक्षी नेताओं पर उस पर इल्जाम लगाने, लगाना शुरू कर दिया है। पहले कश्मीर में यह सब हुआ करता था, कश्मीर का जब चलता था कोई भी मामला तो होता रहता था। अब उत्तर प्रदेश में उसको खींच कर लाया है भारतीय जनता पार्टी ने और अब तक वो जो वहां के मुख्य विपक्षी गठबंधन है, सपा आरएलडी गठबंधन, इसके जो नेता हैं खासकर अखिलेश यादव, अब उन पर ये आरोप लगाया जा रहा है कि वो आतंकवाद को संरक्षण देते हैं। अब बताइए, अब तक उन पर परिवारवाद का मामला चलता था, माफिया राज का चलता था, गुंडा राज का चलता था, भ्रष्टाचार की बात होती थी। अब एक नया आ गया, सबको छोड़ दिया गया, अब आतंक का मसला आ गया। अब पता ये सिर किधर है, पैर किधर है, इस पूरे प्रकरण का पता नहीं चल रहा है। मामला क्या है, आजमगढ़ के, आजमगढ़ के कुछ लोग जो कि गुजरात में उस पूरे मामले में पकड़े गए, गिरफ्तार हुए, मुकदमा चला और उसमें से उन लोगों को, कुछ लोगों को कन्विक्ट किया गया है। अब सवाल इस बात का है कि कोई किसी भी जगह का हो सकता है, कहीं का व्यक्ति कन्विक्ट हो सकता है, गुजरात के भी लोग कन्विक्ट होते हैं, कश्मीर के लोग होते हैं, कहीं के भी लोग कन्विक्ट हो सकते हैं जो अपराध करेंगे, लेकिन इसका रिश्ता किसी प्रदेश की पार्टियों पर या उनके नेताओं पर कैसे हो सकता है? बिना किसी प्रमाण के, बिना किसी धुआं के आग लगाई जा रही है। ऐसा किया जा रहा है जैसे लगता है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव में खेतों को चरने वाले छुट्टा पशुओं से बड़ा मसला ये है, महंगाई से बड़ा मसला ये है, एक अदालत के फैसले से पैदा हुआ जो एक, एक पार्टी द्वारा रचित विवाद है उसको जो है बेरोजगारी से बड़ा मसला बनाया जा रहा है। तो अब हम तो भैया पत्रकार हम लोग हैं, हम लोग तो हर पार्टी की आलोचना करते हैं। मैं तो स्वयं अखिलेश यादव की जो पार्टी है उसकी भी आलोचना करता रहता हूं, कांग्रेस की करता रहता हूं, लेफ्ट पार्टियों की भी अगर गलत करती हैं आलोचना करता रहता हूं, BJP की भी करता रहता हूं। लेकिन सवाल इस बात का है कि अखिलेश यादव का इसमें क्या मामला आता है कि आप उत्तर प्रदेश के चुनाव को आतंकवाद से जोड़ दें।
कमाल की बात है, ये दुनिया का एक अद्भुत हास्य है, एक अद्भुत हास्यास्पद घटना है कि फैसला कहीं से आता है और अचानक आतंकवाद जो है वो उत्तर प्रदेश के चुनाव में टपक पड़ता है। पता नहीं कैसे, ये उत्तर प्रदेश की जनता ही जाने कि इसका सिर कहाँ है, पैर कहाँ है। और ऐसा ही दोस्तों पंजाब का मामला, पंजाब में तो कांग्रेस ने चमत्कार किया है, वो भी BJP के नक्शे कदम पर। अब ऐसा लगता है कि दोनों पार्टियों की विचारधारा बहुत अलग-अलग है, जैसा कि वो बताते हैं एक दूसरे के बारे में, लेकिन इस मसले पर दोनों एक जैसी लाइन लेते नजर आ रहे हैं। BJP उत्तर प्रदेश में और कांग्रेस पंजाब में। पंजाब में क्या किया उन्होंने? अब कोई दिल्ली एनसीआर के आसपास रहने वाले कोई मंचीय कवि हैं, जो माने नेता कम मंचीय कवि या मंचीय कवि कम नेता, आ, अब उन्होंने कोई अपना वीडियो बयान जारी किया। उस वीडियो बयान में अपनी पुरानी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल पर उन्होंने गुस्सा उतारा। अरविंद केजरीवाल की पार्टी और उनकी सरकार में बहुत सारी कमियां हैं और उन कमियों को हम लोग भी गिनाते रहते हैं, लेकिन उनकी अगर कुछ उपलब्धियां हैं तो वो भी गिनाते रहते हैं। लेकिन इन्होंने कहा कि साहब ये जो आदमी है और ये जो पार्टी है ये आतंकवाद को शह देती है। और साथ में उन्होंने ये भी एक चर्चा आई कि एक कोई इस तरह का आउटफिट है जो मिलिटेंट है, खालिस्तानी अपने को मानता है या पता नहीं क्या कहता है अपने बारे में, अब वो तो वही जाने लोग। तो उनका ये कहना है कि इसने अपील की पंजाब की जनता से कि वो आम आदमी पार्टी को वोट करें। लिहाजा पंजाब कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं, केंद्रीय जो नेता हैं कांग्रेस पार्टी के और मुख्यमंत्री चन्नी साहब हैं, इन लोगों ने अपने जो रियल इश्यूज हैं चुनाव के, जो जनता से जुड़े हैं, पंजाब से जुड़े हैं, उनको छोड़कर अब ये कहना शुरू किया कि आम आदमी पार्टी के खिलाफ जांच हो। अरविंद केजरीवाल पर उन्होंने बाकायदे एक केंद्रित करके एक लंबा खत जो है गृह मंत्री को भेज दिया, केंद्रीय गृह मंत्री को, और केंद्रीय गृह मंत्री इतने दरिया दिल निकले कांग्रेस पार्टी की डिमांड पर कि उन्होंने कहा जरूर जांच कराएंगे जी। तो चन्नी साहब के लेटर पर उन्होंने ये कह दिया कि जरूर जांच कराए देंगे। ये सब 24 घंटे के अंदर हुआ है, यानी यानी बल्कि यूं कहा जाए 16 घंटे के बीच में। और ये रातों रात खत जाता है, रातों रात उस पर बयान जारी हो जाता है और पंजाब के चुनाव में भी आतंकवाद टपक पड़ता है। कहां सिर कहां पैर, कोई ठिकाना नहीं। अब ठीक उसी तरह से किसान आंदोलन का मसला बात होती, किसानों की बात होती तो समझ में आती बात, लेकिन आतंक का मसला, ठीक उसी तरह से उत्तर प्रदेश में आतंक का मसला, अरे कहां से भाई? मुझे लगता है कि जनता को इस तरह के जो इश्यूज डाइवर्जन है, मुद्दों का जो डाइवर्जन है, इस पर कड़ा रुख अख्तियार करना चाहिए। केसेज विड्रा कर लिया कभी किसी ने तो या करने की कोशिश की, उसका हवाला दिया जा रहा है, और स्वयं जब मुख्यमंत्री अपने ऊपर केसेज विड्रा करते हैं तो उसका कोई जिक्र नहीं किया जाता। तो हमारा ये कहना है कि ये जो चीज़ है ये उत्तर प्रदेश के चुनावों से लोगों का, लोगों के जो मसले हैं उनसे लोगों का ध्यान हटाने की एक बहुत ही पिटी पिटाई कोशिश है। एक ऐसा फार्मूला है जो अपने देश के विभिन्न हिस्सों में, अलग-अलग प्रदेशों में आजमाया गया है विभिन्न पार्टियों द्वारा, बहुत फूहड़ ढंग से अब आजमाया जा रहा है, जब इसकी सिट्टी पिट्टी पहले ही गुम हो चुकी है। अनेक प्रदेशों में लोगों ने, लोगों ने इसको खारिज किया है। बंगाल में अभी हाल में खारिज किया लोगों ने, ममता बनर्जी पर क्या-क्या आरोप नहीं लगाए गए, लेकिन लोगों ने खारिज कर दिया। तो मुझे लगता है, मैं नहीं जानता कि उत्तर प्रदेश की जनता क्या करेगी, लेकिन मेरा यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, कांग्रेस पार्टी हो, चाहे अकाली दल हो, आम आदमी पार्टी हो, चाहे कोई और पार्टी हो, जनता के मुद्दों पर इनको चुनाव लड़ना चाहिए। और जब जनता के मुद्दों पर ये जनता से भागना शुरू कर दें, कोई भी पार्टी अगर चुनावी जंग में जनता के मुद्दों पर उनका उसको जवाब न दे सकें, अगर विपक्ष को या किसी और पार्टी को जो सवाल उठा रही है, तो मैं समझता हूं कि उससे भागने के लिए आतंक के मसले को उठाना एक ऐसी कार्रवाई है जो डाइवर्जन, जनता की, जनता की नजरों से ए, ये एक, एक कुल मिलाकर एक ऐसी कार्रवाई है जो पूरी की पूरी सियासत को, चुनावी जो मुद्दे हैं उनको, उनको डिरेल करती है, उनको भटकाती है। तो आज ये बात उठाई जा रही है और कुछ ही घंटे के बाद यानी 20 तारीख को, 20 फरवरी को उत्तर प्रदेश के तीसरे चरण के चुनाव संपन्न होंगे, उसके लिए पोलिंग की जाएगी। तो दोस्तों ये तीसरा जो चरण है ये कुल मिलाकर आपको बताएं बड़ा दिलचस्प ये मुकाबला है तीसरे चरण का। इसमें आ, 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 कुल मिलाकर उनसठ सीटें हैं और ये उनसठ सीटें जो हैं इसमें पश्चिम उत्तर प्रदेश के कुछ जिले हैं, फिरोजाबाद है, मैनपुरी है, एटा है, कासगंज है, हाथरस है, ये टोटल 19 सीटें हैं। और कुल जो मध्य का इलाका है उत्तर प्रदेश के, जो अवध से भी जुड़ा हुआ है, इसके छह जिले, छह जिलों की 27 सीटें हैं, जिसमें कानपुर, औरैया, कन्नौज, इटावा, फर्रुखाबाद आदि आते हैं। और बुंदेलखंड की 13 सीटें हैं, झांसी, जालौन, ललितपुर, हमीरपुर, महोबा जैसे जिलों की। तो ये तीसरे चरण का जो चुनाव है जिसकी उनसठ सीटें हैं, इन पर पोलिंग कल होने वाली है। और आज ये आरोप लगाया जा रहा है कि ये तो आतंकवाद का मामला है, आतंक को संरक्षण देने का मामला है। ये तो मैं नहीं समझता कि स्वयं भारतीय जनता पार्टी भी अपने अपने अगर अगर उसके पास दिल है उनके, तो वो भी दिल से सोचती होगी पार्टी, या दिल उससे उसके नेता दिल से सोचते होंगे कि समाजवादी पार्टी के नेता आतंकवाद को संरक्षण देते हैं। ये तो कोई उनके दिमाग में भी नहीं होगा। लेकिन अब चुनाव है, महंगाई है, बेरोजगारी है, खेतों को चरने वाले, बर्बाद करने वाले पशुओं का मामला है, कोरोना महामारी के दौरान बद इंतजामी का वो पूरा का पूरा मामला है। तो अब ऐसी चीजों से ध्यान हटाने के लिए कुछ तो करना होगा, इसलिए अहमदाबाद की केस को उत्तर प्रदेश के चुनावी जंग में ढकेल दिया गया है। हास्यास्पद, मतलब इसको तो किसी कीमत पर, मैं आमतौर पे किसी पार्टी के किसी भी मुद्दे पर इस तरह से नहीं कहता, लेकिन ये तो हास्यास्पद ही इसको कहा जा सकता है, और क्या कहा जाए। तो दोस्तों ये एक मसला जबकि तीसरे चरण से ऐन पहले उठाया गया है, जो अब तक चुनाव में कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था। तो क्या ये माना जाए कि पहले दूसरे चरण में कहा यह जा रहा है, जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं और कई बार तो टीवी पुरम में भी ऐसी रिपोर्ट्स हल्के ढंग से आई हैं कि शायद सत्ताधारी दल को उत्तर प्रदेश में पहले और दूसरे चरण में थोड़ी निराशा निराशा हाथ लगी है। तो क्या माना जाए कि आशा जगाने के लिए तीसरे चरण में ये सब किया जा रहा है ताकि लोग कुछ भटक जाएं, लोग उस पैटर्न पर वोट ना करें जिस पैटर्न पर फर्स्ट और सेकंड फेज में उन लोगों ने किया बताया गया है। हम नहीं जानते कि क्या है, क्या नतीजा फर्स्ट और सेकंड फेज का निकलेगा, लेकिन जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं, जो सर्वेयर्स हैं, वो दबी जुबान से कह रहे हैं, थोड़ा डरते भी हैं कि सत्ताधारी दल के लोग नाराज ना हो जाएं, तो वो कह रहे हैं कि साहब इसमें तो आगे हो गई है विपक्ष, विपक्ष की पार्टी। तो अब देखना होगा। तो ये हो सकता है कि तीसरे चरण में चीज़ों को बदलने के लिए ऐसा किया जा रहा हो। लेकिन दोस्तों चौथा पांचवां चरण भी है, एक तेईस को है, इसके बाद फिर एक, एक चरण है, और आखिरी में जो छठा सातवां चरण है वो पूर्वांचल का है। पूर्वांचल में लोग बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी बहुत परेशान है, जो पिछली बार काफ़ी उसने अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन इस बार पूर्वांचल में उसकी नहीं चल पा रही है। तो ले देकर जो पांचवां चरण है, चौथा चरण है, उसमें भारतीय जनता पार्टी अपने को थोड़ा सा बेहतर महसूस कर रही है। हो सकता है कि उसको लगे कि पीछे की जो उसकी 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 सीटें घटेंगी तो शायद चौथे पांचवें चरण से वो एडजस्ट करेगी। लेकिन तीसरे चरण में अगर फिर विपक्षी गठबंधन उससे आगे हो गया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी भारतीय जनता पार्टी के लिए ये पूरी की पूरी चुनावी जंग। तो ये कारण है कि आतंकवाद के मसले को आकर्षक बनाकर खूब लपेट कर उसके पूरे लिफाफे में ऐसे पेश किया जा रहा है कि लोग डर जाएं, लोग सचमुच आतंकित हो जाएं। मुझे लगता है कि ये जनता को आतंकित करने का एक तरीका है और ये मुद्दों से ध्यान भटकाने का एक हथकंडा है। पंजाब में भी कल चुनाव है, बीस तारीख को 117 सीटों पर। अब उसके पहले अच्छा खासा चुनाव चल रहा था, कांग्रेस पार्टी रियल इश्यूज उठा रही थी, काफी महत्वपूर्ण मुद्दे उठा रही थी। उसने चरणजीत सिंह चन्नी जैसे एक बड़े दिग्गज को, जो दलित समाज से आते हैं, उनको मुख्यमंत्री उसने बनाया था। उसके अंदरूनी झगड़े भी कम तो नहीं थे, लेकिन फिर भी एक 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 बेहतर ढंग से चुनावी प्रदर्शन हो रहा था, लेकिन एक मंचीय कवि कम नेता उसकी बयान उसकी बयानबाजी को उठा लिया बड़े बड़े नेताओं ने। देश के बड़े विपक्षी नेता उठा लेते हैं एक एक ऐसे बयान को जिस बयान का कोई आधार है कि नहीं है, कौन जाने। अरे भाई, आपके पास इंटेलिजेंस है, इंटेलिजेंस का कोई ऐसा बयान होता, उसकी कोई रिपोर्ट होती तो आप उठाते, लेकिन आपने चुनाव में ऐन मौके पर यह उठाया। क्यों उठाया? क्योंकि आपको मीडिया रिपोर्ट्स बड़ी भयानक लग रही थी, लग रहा था कि अरे आम आदमी पार्टी कहीं आगे तो नहीं निकल गई है, और निकल भी रही हो तो आप रियल इश्यूज से चैलेंज करते। आम आदमी पार्टी को चैलेंज करने के लिए कांग्रेस के पास बहुत सारे इश्यूज थे, बहुत सारे इश्यूज थे, लेकिन आपने नहीं किया। तो ले देकर चुनाव में लोगों का ध्यान हटाना रियल इश्यूज से, मैं समझता हूं कि जनता के साथ ये गैर जवाबदेही है और ये खतरनाक खेल है लोकतंत्र में। इसको निश्चित रूप से जनता को ऐसी ऐसी हरकतों, ऐसे हथकंडों से बिल्कुल इस पर एक कड़ा रुख अख्तियार करना चाहिए, वरना हर समय जनता के मुद्दों को भटकाया जाएगा और रियल जो इश्यूज हैं वो सामने नहीं आएंगे। तो दोस्तों, आज इतनी ही सी बात। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।